यहाँ शाहरुख खान अपनी मूवी रईस की शूटिंग के दौरान यहाँ पे आए थे और यहीं पे खड़े होके अपने फैंस को ग्रीट किया था। अबे ये तो हिल रहा है बे। एक बात समझ नहीं आ रही थी कि ये लोग आंखों में पट्टी बांध के क्यों बैठे हुए हैं।
ये सर्विस सिर्फ उन लोगों को मिलती है जिनकी शक्ल बंदर जैसी हो। <laughs> मैं बंदर दिख रही क्या तेरे को? ये ले।
अबे रहने दे, तुझसे ना हो पाएगा।
दीदी क्या मैं आपके साथ एक सेल्फी ले लूं?
No please get lost. दोस्तों आज हम पुणे के ऐसे दो मॉल्स की सैर कराने वाले हैं आपको, जहां हर मंथ बॉलीवुड की सेलिब्रिटीज आते जाते रहते हैं। ये रहा Amanora mall और इसके ठीक ऑपोजिट में ये है सीजन्स। पर हम कंफ्यूज हो गए हैं कि पहले कहां जाएं। चलो डिसाइड करते हैं।
<laughs> Okay.
अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो, अस्सी नब्बे पूरे सौ। चलो सीजन्स चलते हैं।
What?
Seasons में एंटर करते ही हमने देखा वहां लगे हुए झूले में छोटे छोटे बच्चे झूल रहे थे।
Hey!
I mean to से बड़े बड़े बच्चे। दोस्तों इस मॉल का सबसे स्पेशल जगह भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये जो नीले रंग का स्टेज दिख रहा है ना गाइस, ये वही जगह है जहां सारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज आके खड़े होते हैं और अपनी फिल्म का प्रमोशन करते हैं। हाल ही में कार्तिक आर्यन आया था यहाँ भूल भुलैया टू को प्रमोट करने।
Nice.
कसम से दोस्तों एक दिन siddydash भी यहाँ खड़े होके अपने फैंस को हाथ हिलाएगा, देख लेना।
भाई कितनी बार बोला है सस्ते नशे मत किया कर।
फिर हमने देखा हमारी बहन के चेहरे पे एक लड़की लिपा पोती कर रही थी। अबे ये क्या चल रहा?
मेकअप वो भी फ्री में, सबको नहीं मिलता ऐसे ट्रीटमेंट, बस मुझ जैसे कुछ स्पेशल लोगों को मिलता ही है। मैडम आपको गलतफहमी हो गई है, ये सर्विस सिर्फ उन लोगों को मिलती है जिनकी शक्ल बंदर जैसी हो। <laughs> मैं बंदर दिख रही क्या तेरे को?
काश हम लड़कों को भी कोई ऐसे ट्रीटमेंट देता।
What?
Indian train आले सोली।
पटर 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 पटर।
अबे ये कौन था बे?
टट्टी जैसी जिंदगी हो गई है यार, दिन भर बिना हगे मुते बैठना पड़ता है तुम इंसानों को खुश करने के लिए।
ए तू ज्यादा बोल रहा है, ये ले।
दे मोजा। अबे हम क्यों दे मोजा? कमाल है, हमसे ही मोजा मांगा जा रहा है। गरीब, इसका नाम ले मोजा होना चाहिए था। Hello Madam.
Nice. No.
अबे ये तो सो गई है खड़े खड़े।
Hey!
चलो गाइस नीचे वाले फ्लोर में इतना ही था, अब ऊपर चलते हैं।
<laughs> Okay.
इस बीच थोड़ा चप्पल पॉलिश कर लेते हैं। ये लो, इस फ्लोर में तो गंजों की पूरी टोली खड़ी है। लगता है किसी का पैर यहाँ चिपक गया था। फिर हमारी नजर एक बक्से के अंदर पड़ी जहाँ बारी बारी लोग अपना कटवा रहे थे बाल।
What?
हमें कुछ कटवाना नहीं था, इसीलिए हम एक और फ्लोर ऊपर चले आए। फिर से थोड़ा चप्पल साफ कर लेते हैं। फिर हमारी नजर इस मदर केयर वाली स्टोर पे पड़ी जहां अंदर दूर दूर तक कोई मदर नहीं नजर आ रहा था। हाँ बट दो फादर जरूर नजर आ रहे थे। दोस्तों ये जो सिनेपोलिस का ऊपर का एरिया दिख रहा है ना, यहाँ शाहरुख खान अपनी मूवी रईस की शूटिंग के दौरान यहाँ पे आए थे और यहीं पे खड़े होके अपने फैंस को ग्रीट किया था। अबे पागल, ये क्या कर रही है? पोछा मार रही है क्या? अबे ऐसे नहीं करते, ऐसे करते हैं अपने फैंस को ग्रीट। होगा होगा एक दिन हमको भी देखने के लिए भीड़ उमड़ेगी। फिर हम चल पड़े टाइम जोन के अंदर। यार आजकल के बच्चे बहुत लकी हैं यार, इनके खेलने कूदने के लिए इतना कुछ ऑप्शन मिल रहा है। हमारे जमाने में लुक्का छुपी और गिल्ली डंडा से आगे हम कभी बढ़े ही नहीं। आजकल तो मशीन्स भी बॉलिंग करने लग गए हैं।
कम ऑन दीदी, you can do it.
दीदी तुमसे ना हो पाएगा।
ए भगवान हमें जितवा दो। ओ my God, हम जीत गए माँ, हम जीत गए।
फिर अचानक हमारी नजर एक मशीन में पड़ी जहां कुछ नर और मादाएं आंखों में पट्टी बांध के बैठे हुए थे। अबे ये तो हिल रहा है बे। एक बात समझ नहीं आ रही थी कि ये लोग आंखों में पट्टी बांध के क्यों बैठे हुए हैं। ओ समझा, ये वीआर बॉक्स है। स्क्रीन में दिख रहे इन ज़ॉम्बीज को मार के इन्हें आगे बढ़ना होता है।
भाई मुझे इसमें बैठना है, प्लीज मुझे बिठा दो यार।
अरे बट पैसा नहीं है मेरे पास।
अरे भाई तुझे मैं गिरवी रख दूंगा थोड़ी देर के लिए।
अबे तू पागल हो गई है क्या?
भैया मैं अपने भाई को गिरवी रखना चाहता हूँ और बदले में मुझे टिकट मिल सकता है क्या?
नो मैडम, गिरवी वाला ऑप्शन अभी तक तो नहीं आया है, पैसे देने पड़ेंगे।
नहीं फिर रहने दो।
जब जब मौका मिले चप्पल पॉलिश करते रहने का। Seasons mall में बस इतना ही था गाइस। अभी मैं आपको Amanora mall लेके चलता हूँ। दोस्तों ये मॉल के बाहर बैठे हुए ये जो लोग नजर आ रहे हैं ना, ये बेचारे एक्साइटमेंट में मॉल में इतनी शॉपिंग कर लेते हैं कि घर जाने तक के पैसे नहीं बचते इनके पास, तो बेचारे यहीं बैठ के रात गुजारते हैं। ये लोग गाइस हम आके पहुंच गए Amanora mall में। वहां पहुंचते ही हमारी बहन कुछ उटपटांग हरकतें करने लग गई। अबे रहने दे, तुझसे ना हो पाएगा। फिर हमारी चोरनी बहन शोरूम से साइकिल चुराने की फिराक में थी। बाद में पता चला साइकिल में तो पैडल ही नहीं है।
कितना गरीब शोरूम है यार, एक साइकिल भी चोरी करने नहीं देते हैं।
इस चोरनी के डर से कुछ साइकिल अपनी जान बचाने के लिए दीवार पे ही चढ़ गए। लो कर लो बात, ये कटे हुए सर भी यहाँ पे 2500 में बिक रहे हैं, इन्हें लेके भला कोई क्या करेगा। फिर हमारी नजर एक अजीबो गरीब दिखने वाली पैंट में पड़ी। पता चला ये उन लोगों के लिए बना है जिनकी बात बात में टट्टी निकल जाती है। इसमें गैस और लिक्विड एब्जॉर्ब करने वाली टेक्नोलॉजी है जो आपके टट्टी को छह घंटे तक स्टोर करके रख सकती है। ऊपर जाने के लिए यहाँ पे स्टेयर केस भी बने हुए थे, पर हम तो ठहरे मेहनती लोग, हम तो एस्केलेटर का ही यूज करेंगे। मॉल के अंदर घुसते ही हमें कुछ अजीबो गरीब आवाजें सुनाई दिया।
फिर से उड़ चला, कभी खुद से भी मैं मिला नहीं, ये गिला है तो मुझे खफा नहीं।
पास जाके देखा तो पता चला जो लोग खाने का बिल नहीं भरते उनको यहाँ बैठा के टॉर्चर किया जाता है जब तक उनके कानों से खून ना निकल जाए।
शहर एक से गांव एक है, गांव एक से शहर एक, लोग एक से गांव एक। ओ फिर से उड़ चला मैं मिट्टी जैसे सपने में, कितना भी पलकों में झाड़ो फिर भी आज खत्म नहीं। इतने सारे सपने में खाया इस तरह से मैंने थोड़े थोड़े गया फिर।
अबे इसको मिर्गी बीमारी पकड़ ली क्या? भाई सच में क्या गजब दिख रहा है यार ये मॉल। ले देखो ये टकला और टकली को, शायद रिसेंटली मैरिड है। चलो मैं आपको टॉयलेट लेके चलता हूँ। भाई तू इकलौता ही ब्लॉगर है इंडिया का जो सुसु करते वक्त भी फॉलोअर्स को साथ लेके चलता है। ह्यूज रेस्पेक्ट भाई। अरे ये तो कुछ नहीं, कुछ दिन बाद टट्टी करते वक्त भी साथ लेके चलूंगा। चलो फिर निकलते हैं। दोस्तों ये जो अजीबो गरीब मशीन दिख रहा है ना, इसको वाटर फाउंटेन बोलते हैं, जहां से लोग पानी पीते हैं। दोस्तों पानी पीने के लिए इतना स्ट्रगल मैंने आज तक कभी नहीं किया था। दोस्तों आज हम चेक करेंगे कि एस्केलेटर यूज करने से हम जल्दी ऊपर फ्लोर में पहुंचेंगे या फिर स्टेयर केस से। चलो फिर अपनी बहन के साथ एक मुकाबला हो जाए। On your mark, get set, go.
मैं जीत गया गाइस। गेम जोन में अंदर जाते ही हमने देखा कुछ लड़कियां अपने लड़कों को बर्तन मांजने की प्रैक्टिस करवा रहे थे।
गुड बॉय, और जोर से घिसो, ऐसे ऐसे करके। हाँ हाँ, गुड गोइंग गुड गोइंग, से घिसो यार।
अरे घिस तो रहा हूँ।
Yes, good going good going, जल्दी सीख जाओगे। थोड़ा सा विम बार भी लगाओ यार, जिसमें नींबू की शक्ति है।
फिर हमारी नजर इस शॉक वाले चेयर में पड़ी जिसमें बैठने से आपको करंट के झटके लगेंगे। ये क्या बात हुई यार, मतलब खुद से पैसे दो और यहाँ बैठ के झटके भी खाओ, कुछ भी। फिर अचानक कहीं से फायरिंग की आवाज सुनाई दी। पास जाके देखा तो पता चला एक महिला हाथ में बंदूक लिए अंधाधुंध फायरिंग कर रही थी। फिर अचानक उनकी गन हमारी तरफ घूम गया। कसम से दोस्तों टट्टी निकलते निकलते रह गई। तुरंत ही मैं वहां से भाग निकला। दोस्तों हमें वापस सीजन मॉल जाना पड़ेगा क्योंकि जोरों की भूख लग रही थी और उधर प्रीमियम थाली का एक ऑप्शन मिल रहा था जो हमें चखना था। गाइस ये देखो बुर्ज खलीफा। अबे क्यों पागल बना रहा? अबे ये डू नॉट स्पाइट का मतलब क्या होता है? हमारे शहर में तो लोग स्पीड करते थे। अरे भाई बड़ा शहर है, बड़े लोग रहते हैं इधर, वो लोग शायद स्पाइट करते होंगे। फाइनली दोस्तों हम आ पहुंचे मन भवन प्रीमियम थाली रेस्टोरेंट में, जहां हमने सुना है कि अनलिमिटेड थाली मिलता है सिर्फ 520 रुपए में। और दोस्तों क्या बताऊं, हम लालची भुक्कड़ लोग इस मकसद से अंदर घुस गए थे कि 500 रुपीस दिए थे तो 1000 रुपीस का खाना खा के निकल आएंगे। क्यों आए हो आप इधर मैम?
अबे क्यों मतलब क्या, तुम लोग कुछ खाना वाना खिलाते हो ना थाली वाली, वही खाने आए।
मैडम ये लो कपड़े, खाना खत्म होते ही पोछा लगा देना।
बहन सुन, एक बूंद भी कुछ प्लेट में मत छोड़ना, 520 रुपीस दिए हैं।
अरे तू टेंशन मत ले यार।
50 रुपीस का खाना खाए था कि मैंने गिव अप कर दिया, मुझसे ना हो पाएगा। और उधर हमारी बहन अभी तक हार नहीं मान रही थी। तू शेरनी है, शेरनी हार नहीं मानेगी।
यस भाई।
इधर मैंने अपना थाली खत्म कर दिया। उधर हमारी बहन पड़ोसियों के आइटम्स भी चुरा के खाने लगी।
भाई मुझे टट्टी लग रही है। सुन भाई मैं टट्टी करके आती हूँ, फिर ये सब खत्म करती हूँ।
दोस्तों किसी को मत बताना, मैंने जेब में दो रोटी डाल दिया है, घर जाके खाऊंगा। यहाँ हाथ धोने की इस प्रथा को देख हम बहुत प्रसन्न हुए। खाने से ज्यादा मजा तो यहाँ हाथ धो के आ गया यार। अब आता सबसे जरूरी काम। अरे भाई इतने से क्या होगा?
ये ये भी ले, सब ले जा रहे हैं।
इधर हमारी बहनें इतने खा गए थे कि इनसे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। फिर हम मॉल के बाहर अपने कैब का इंतजार कर रहे थे कि अचानक हमारी नजर कुछ अफ्रीकन लेडीज पे पड़ी, जिन्हें देख हमारी बहन एक्साइटेड हो गई उनके साथ सेल्फी लेने के लिए।
दीदी क्या मैं आपके साथ एक सेल्फी ले लूं?
No please get lost.
Okay दीदी थैंक यू.
लो करवा ली बेइज्जती, अब खुश। दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कम से कम लाइक का बटन तो दबा दो यार। ठीक है गाइस, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। तब तक हंसते मुस्कुराते रहिए और खुशियां बांटते रहे। मेरा सवाल बस आपसे इतना है कि ये जो बीच वाली महिला है, ये जिस बच्चे के साथ खेल रही है वो बच्चा नर है कि मादा? अगर आपको पता है तो कमेंट करके जरूर बताना।